हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine Classes में आपका स्वागत करता हूं। इंडियन आर्मी रैली भर्ती 2022 अग्निवीर भर्ती आप सभी को पता है नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। वायुसेना का पहले ही नोटिफिकेशन आउट हो चुका था और अब जो है इंडियन आर्मी के अंदर कल ही जो है नोटिफिकेशन आउट हो चुका है, शेड्यूल जारी हो चुका है रैली भर्ती का कि कहां कहां पर आपकी रैली होंगी और कब होंगी, कौन से स्थान पर होगी, कौन से जोन की कब होगी, कंप्लीट डिटेल यहाँ पर जो है आउट हो चुकी है। कब से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे, कौन कौन से विद्यार्थी रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, कौन कौन सी पोस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन होगा, इसके अलावा एलिजिबिलिटी क्या है, एज लिमिट क्या है, कंप्लीट डिटेल मैं आपको बताने वाला हूं। तो पैसेंस बनाकर वीडियो का एंड तक देखते रहें। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा इंडियन आर्मी अग्निवीर रैली भर्ती 2022। तो यहाँ पर कंप्लीट पूरे भारत के अंदर जितने भी राज्य हैं, जितने भी जोन बने हुए हैं, सर्किट बने हुए हैं इंडियन आर्मी के, तो उन सभी का शेड्यूल जारी हो चुका है। तो रैली भर्ती के परफॉर्मेंस के आधार पर आपको सेना भर्ती में शामिल किया जाएगा। तो मैं आपको रैली भर्ती के बारे में बताने से पहले थोड़ा सा ये बताना चाहूंगा कि नोटिफिकेशन जो है कल आ चुका है, इसका शेड्यूल जारी हो चुका है। तो यहाँ पर सभी साथी लोग पूछेंगे कि सर इस भर्ती के लिए जो रजिस्ट्रेशन होंगे वो कब से स्टार्ट होंगे। तो यहाँ पर जो नोटिस जारी हुआ है उसके अंदर बताया गया है कि आपके जो रजिस्ट्रेशन है वो एक जुलाई से स्टार्ट होने वाले हैं। Join Indian army dot N I C dot in website पे जाकर आप लोग जो है रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और एक जुलाई से इसकी प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी। बाकी की सारी डिटेल जो है मैं आपको बता दूंगा। साथ ही मैं आपको बताना चाहता हूं इस भर्ती के लिए, इस रैली भर्ती के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास में क्या क्या योग्यता होनी चाहिए और आपकी एज लिमिट। एज लिमिट की बात करें तो इस बार फर्स्ट यहां पर जो आपका बैच बनेगा उसके लिए आपकी जो एज लिमिट है मिनिमम साढ़े सत्रह साल है और मैक्सिमम तेईस वर्ष है। अगली बार से नेक्स्ट ईयर से जो है कम हो जाएगी, वापस से इक्कीस वर्ष हो जाएगी। इस बार आपको दो साल की छूट दी गई है, तो मिनिमम साढ़े सत्रह और मैक्सिमम तेईस वर्ष। साथ ही जो अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें काफी सारे पद हैं। अगर हम बात करें जीडी के पद हैं, इसमें जो आपकी जनरल ड्यूटी होती है उसके पद हैं और वो टेंथ लेवल का होगा। अगर आपने दसवीं पास कर रखा है मिनिमम 45% मार्क्स से तो आप जो है जीडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जनरल ड्यूटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने ट्वेल्थ पास कर रखा है तो आप क्लर्क के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने आठवीं पास कर रखा है तो आप ट्रेडमैन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने जो है आईटीआई कर रखा है या टेक्नोलॉजी के अंदर कोई भी डिप्लोमा या डिग्री कर रखा है तो आप जो है यहाँ पर टेक्निकल भी पोस्ट है उसमें भी जो है ज्वाइन कर सकते हैं। तो काफी सारी पोस्ट है अलग अलग, लेकिन सबसे ज्यादा जो पोस्ट होने वाली है वो जीडी की होने वाली है और जीडी के लिए जो क्वालिफिकेशन है वो दसवीं पास ही रहने वाला है। तो ये तो रही बात आपके एज लिमिट की और क्वालिफिकेशन की। रजिस्ट्रेशन मैंने आपको बता दिया है एक जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा। Join Indian army dot N I C dot in website पर, उसमें आपको जनरल डिटेल फिल करनी होगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं एक ऐसी बात जो सभी के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि आप सभी को पता है जितना ज्यादा गवर्नमेंट जॉब लगना मुश्किल हो चुका है उतना ही मुश्किल प्राइवेट जॉब पाना, एक अच्छी कंपनी में जॉब पाना भी मुश्किल हो गया है। बहुत सारे जो है यहाँ पर आपके पास में डिग्री होनी चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, इसके अलावा जो है और भी काफ़ी सारी चीज़ें, रेज्यूम आपके पास होना चाहिए और इतने सब होने के बाद में भी काफ़ी सारी कंपनीज आपको मना कर देती हैं, ऑन कॉल पे आपको ही बोल देती है कि भाई जॉब नहीं मिलेगी, तो बहुत ज़्यादा हताश हो जाते हैं। लेकिन Relevel बाय अनअकैडमी लेकर आए एक शानदार अपॉर्चुनिटी, एक टेस्ट देकर, एक स्किल टेस्ट देकर आप ओनली स्किल के बेसिस पर ही शानदार जो है कंपनी के अंदर जॉब प्राप्त कर सकते हैं। ओनली आपको टेस्ट देना है और आपके मार्क्स के बदौलत आपको जॉब प्राप्त हो जाएगी। इंडिया की काफी सारी कंपनी है, लगभग 200 प्लस कंपनी है जिनमें 19 डोमेन है, वहां पर जो है आपको जॉब मिल जाएगी। तो ओनली टेस्ट देना है। तो अब मैं आपको ऐसे ही कैंडिडेट के बारे में बताने वाला हूं जिसने टेस्ट दिया और शानदार जॉब प्राप्त की। उसका नाम है यहाँ पर सार्थक जोशी। तो सार्थक जोशी ने बीकॉम किया, फ्रेशर था। बीकॉम करने के बाद में उसको शानदार जॉब मिल गई Relevel के द्वारा और उसे जॉब प्राप्त हुई सॉफ्टवेयर इंजीनियर की और ब्लू स्टिक कंपनी में से जॉब प्राप्त हुई है। तो यहाँ पर सार्थक जोशी को ये जॉब कैसे मिली, ब्लू स्टिक कंपनी में सॉफ्टवेयर इंजीनियर कैसे बना, तो ये आसान है। उसने एक टेस्ट दिया Relevel का और टेस्ट देने के बाद जॉब प्राप्त हो गई और अभी जो है उसके पेरेंट्स भी खुश हैं, वो भी खुश है और मनपसंद यहाँ पर जॉब प्राप्त हो गई है। तो अब तक पूरे ऑल ओवर इंडिया के अंदर Relevel 50 करोड़ की जॉब डिलीवर कर चुका है और काफी सारे कैंडिडेट ने यहाँ पर जो है टेस्ट भी दिया है। लगभग 6.5 लाख कैंडिडेट टेस्ट दे चुके हैं, तो आप भी टेस्ट जरूर दें। साथ ही जितने भी कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं उनके होर्डिंग्स पूरी देश में लगे हुए हैं, आप लोग उनसे इंस्पायर हो सकते हैं और टेस्ट दे सकते हैं। तो सार्थक जोशी की तरह आप भी एक शानदार अपनी पसंदीदा जॉब यहां पर प्राप्त कर सकते हैं। 200 प्लस कंपनीज हैं और 19 कैटेगरी के अंदर जो है आप यहां पर जॉब प्राप्त कर सकते हैं। तो पहले 18 कैटेगरी थी, अभी 19 कैटेगरी हो चुकी है। कंटेंट राइटर एक नई कैटेगरी यहां पर जो है ऐड की है। पहले एचआर, मैनेजमेंट, सेल्स ये सभी कैटेगरी थी। तो Relevel स्किल टेस्ट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में और कॉमेंट में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप क्लिक करके टेस्ट दें, अपना डोमेन सेलेक्ट करें और शानदार जॉब प्राप्त करें। और बाकी रही भाई फिजिकल फिटनेस, वो तो आपको पता ही है, आप देख ही लेंगे कि यहाँ पर जो है इंडियन आर्मी के अंदर कौन कौन से जो यहाँ पर युवा साथी हैं वो ज्वाइन कर पाएंगे, जिनका फिजिकल फिटनेस काफी अच्छा रहेगा वही जो है यहाँ पर ज्वाइन कर पाएंगे। तो ये कुछ डिटेल थी। अब जो आपके राजस्थान के अंदर जो इंडियन आर्मी की रैलियां होंगी वो कौन कौन से जोन में होगी और क्या इसकी डेट है, तो मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें रैली भर्ती आयोजित कराने वाले एआरओ का नाम, तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। झुंझुनू अगर जोन की बात करें तो इसका जो यहाँ पर रैली भर्ती होने वाली है बीकानेर में होगी। बीकानेर इसका स्थान है जहां पर आपकी रैली भर्ती आयोजित की जाएगी। 13 अगस्त से लेकर 6 सितंबर तक आपकी रैली भर्ती होने वाली है। अलवर की बात करें, अलवर के आसपास जितने भी जिले हैं वो उनका जो स्थान है वो अलवर ही रहेगा और 10 सितंबर से आपकी जो यहाँ पर रैली भर्ती है वो स्टार्ट हो जाएगी और 24 सितंबर तक ये चलेगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें जयपुर की, तो जयपुर की जयपुर में ही होगी और जयपुर के आसपास के जितने भी जिले हैं जैसे सीकर है या और भी कोई जिला है तो जयपुर में शामिल होगा और जयपुर ही स्थान रहेगा। 29 सितंबर से लेकर 14 अक्टूबर तक आपकी रैली भर्ती आयोजित की जाएगी। वहीं कोटा की बात करें, कोटा, बूंदी, बारां, ये सब जो है आपके कोटा के आसपास जितने भी जिले हैं वो कोटा सर्किट में होंगे और कोटा के अंदर ही आपका जो यहाँ पर रैली भर्ती है उसका आयोजन किया जाएगा। और ये कब तक किया जाएगा तो 1 नवंबर से लेकर 14 नवंबर के बीच में आपका किया जाएगा। वहीं अगर हम लास्ट में बात करें जोधपुर, 28 से लेकर 12 दिसंबर के बीच में। तो ये शेड्यूल जारी हो चुका है, इसकी कंप्लीट पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दूंगा जिससे आप कंप्लीट डिटेल देख पाएं सभी जोन की और जितने भी जिले हैं उन सभी की।
तो फाइनली अगर हम बात करें इसके वेतन की, तो चार साल के लिए भर्ती की जाएगी। प्रथम वर्ष के लिए आपको वेतन दिया जाएगा तीस हज़ार रुपये, द्वितीय वर्ष के लिए तैंतीस, तृतीय वर्ष के लिए आपको दिया जाएगा छत्तीस और अंतिम वर्ष के लिए आपको दिया जाएगा चालीस हज़ार। प्रत्येक वर्ष में से तीस परसेंट आपकी कटौती होगी और जब सेवा मुक्त होंगे आप तो आपको सेवानिधि फंड के आधार पर जो है जो बाकी का पैसा आपका कटौती हुआ था उसको डबल करके सरकार के द्वारा दिया जाएगा। लगभग ग्यारह लाख इकहत्तर हज़ार के आसपास आपको फंड दिया जाएगा सेवानिधि के तहत। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बता दी है। इसकी पीडीएफ टेलीग्राम पर डलवा दूंगा तो वहां से आप लोग देख लेना। और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप Comment कर देना, वहां पर आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। धन्यवाद।